नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आपका दोस्त देव मेहरा। दोस्तों कई तौर पे मैं आपको जब रेसिपी बेकरी की शेयर करता हूँ तो साथ बार शायद मैं आपको नॉलेज भी देता रहता हूँ कि इसका ये बेकिंग टेम्परेचर है और ये जो इसके इंग्रेडिएंट है। सो फ्रेंड्स, उसी तरीके से आज जो मेरी रेसिपी है वो doughnut के बारे में। मैंने कई तौर पे doughnut की रेसिपी बनाई हुई भी है, लेकिन कई लोगों ने मुझसे बोला हुआ है कि आप एग के छोड़ के हमें eggless वाली रेसिपी चाहिए। सो हम किस तरह से हम eggless की रेसिपी बना सकते हैं या फिर अपने doughnut तैयार कर सकते हैं, वो चीज़ हमें बता दो। आज जो मैं लेके आया हूँ doughnut की रेसिपी है eggless के तौर पर। इसमें मैंने मिल्क यूज़ किया हुआ है और कुछ ऐसे इंग्रीडियंट यूज़ किए हुए हैं जिस तरीके से आपको अगर रेसिपी लगाओगे सही तरीके से, डो अगर आपका सही होगा तो उसकी जो doughnut की जो फिनिशिंग होगी वो भी आपको अच्छी तरह से दिखेगी उसमें। सो फ्रेंड्स, मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, सीधा चलूँगा अपनी doughnut की रेसिपी पर। सो फ्रेंड्स, इसमें सबसे पहले तो आप इंग्रेडिएंट की बात कर लेते हैं। काफ़ी तौर पे लंबी लिस्ट रहती है, जब भी आप किसी ब्रेड का डो लगाते हैं तो काफ़ी लंबी लिस्ट रहती है। सो फ्रेंड्स, उसी तरीके से आप लगाएंगे। सबसे पहले इंग्रेडिएंट में फ्लावर लेना आपको एक किलो, शुगर लेना है इसमें सौ ग्राम, ब्रेड इंप्रूवर और ग्लूटेन उसमें दस ग्राम जाएगा, ईस्ट उसमें तीस ग्राम है फ्रेंड्स। बटर की जो क्वान्टिटी है वो सौ ग्राम है, आप चाहे तो डेढ़ सौ ग्राम भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन नॉर्मल तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ कि बटर जो है सौ ग्राम जाएगा। ईस्ट जो यूज़ कर रहा है दोस्तों, ये ड्राई ईस्ट नहीं है, ये फ्रेश ईस्ट है। और अगर आप ड्राई ईस्ट यूज़ करते हैं तो पच्चीस से लेके उसे बीस ग्राम तक उसको यूज़ करना है, ज़्यादा यूज़ नहीं करना है। मिल्क पाउडर जाएगा इसमें चालीस ग्राम, सॉल्ट बीस ग्राम है फ्रेंड्स। और जो आप इसमें मिल्क डालोगे वो पाँच सौ ग्राम होगा, लेकिन आप अपना याद रख लेना कि जो डो है वो थोड़ा सा टाइट होना चाहिए, ये नहीं कि आप डो का जो doughnut का जो डो है वो थोड़ा सा ढीला होगा तो doughnut जो है फैल जाएंगे। तो इसीलिए फ्रेंड्स, doughnut का जो भी हम डो लगाते हैं थोड़ा सा टाइट लगाते हैं कि वो फैले नहीं, सीधा उठ के आते हैं। अगर आप ज़्यादा उससे पानी डालोगे, ढीला कर दोगे तो doughnut जो है ऐसे फैल जाएंगे। अगर आपको doughnut एकदम स्ट्रेट बाय में चाहिए तो doughnut की जो डो होगा वो थोड़ा सा टाइट लगाना, जिसके जो आपके doughnut होंगे वो भी अच्छे आएंगे। सो फ्रेंड्स, ये थे आपके इंग्रेडिएंट जो कि doughnut के थे। फिर आप एक साथ इस चीज़ को डो लगा देना है। ये eggless की रेसिपी है फ्रेंड्स, आप चाहे तो इसे अगर एग में बनाना चाहे इसमें तीन अंडे यूज़ करेंगे और जो उसमें मिल्क की जो क्वान्टिटी होगी वो डेढ़ सौ ग्राम हटा देंगे, क्योंकि जो पर एग का वेट होता है दोस्तों वो पचास ग्राम होता है। तो इसलिए तीन अंडे आप हटा के डेढ़ सौ ग्राम आप मिल्क हटा के उसकी जगह आप एग डाल सकते हैं। और अगर eggless के तौर पर बनाना चाहे तो आप दूध ही यूज़ करोगे, आपको कोई चीज़ें यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। सो फ्रेंड्स, ये तो मैंने आपको बता दिया। उसके बाद आप लगा दोगे डो, जो कि आप doughnut का डो लगा दोगे। आप जो भी ये डो लगाओगे ठंडे दूध से लगाओगे, यानी कि गर्म दूध नहीं होना चाहिए अगर आप eggless का बना रहे हो। इसलिए कह रहा हूँ दोस्तों, क्योंकि आप जब जब उसमें गर्म दूध डालोगे या फिर नॉर्मल मिल्क यूज़ करोगे तो ऐसा होगा कि जो doughnut है आपका, जो इसमें ईस्ट है वो वही फर्मेंटेशन हो जाएगा। सो उस चीज़ को रोकने के लिए आप जो भी प्रोडक्ट है ठंडा यूज़ करना चाहिए। अगर आप eggless बना रहे हैं तो मिल्क यूज़ करोगे और आप एग बना रहे हैं तो वो भी ठंडा एग यूज़ करोगे फ्रेंड्स। सो ये कुछ छोटा सा पॉइंट है लेकिन बहुत काम का है, क्योंकि जो आपके doughnut है जब आप चाहते हो कि लास्ट में अच्छी तरीके से फिनिशिंग के तौर पर है तो आप मिल्क यूज़ करोगे कोल्ड, या फिर आप वाटर अगर उसमें यूज़ करोगे तो वो भी कोल्ड यूज़ करोगे। सो फ्रेंड्स, आपका डो लग गया। उसके बाद दोस्तों आप उसको धीरे धीरे आपको बेलना है शीट की तरह से। उस चीज़ को फिर आपको काट लेना रिंग कटर से या अपने गो, गोल कटर होते हैं उस चीज़ को आपको डोनट से कट कट कर देना है। फिर फ्रेंड्स उसको अरेंज करना है अपनी ट्रे में, फिर प्रूविंग के लिए करना है। प्रूविंग दोस्तों इतना ध्यान रखना है जो उसका मॉइस्चर है ज़्यादा ना आए, नहीं तो जो डोनट होगा उसके अंदर मॉइस्चर आ जाएगा। तो हल्का सा उसमें रखना कि 10 से 15 मिनट जो अपना प्रूफर चलाना, उसके बाद उसे बंद कर देना, फिर डोनट को अपने आप प्रूफ होने देना। फिर फ्रेंड्स जैसे ही आपके डोनट जो प्रूफ हो जाता है फिर आप उसको निकालना, तेल पहले से गर्म करके रखना, उसे हम करेंगे डीप फ्राई। अगर आप देख लेना तेल की ज़्यादा हीट ज़्यादा ना हो, यानी कि उसमें जो जो उसका टेम्परेचर होगा वो करीबन 160 से लेकर 170 के बीच में होगा। अगर आप सोचोगे जल्दी से पका देते हैं तो ऐसा होगा कि जो अंदर से जो डोनट है वो कच्चा हो जाएगा। तो इसलिए उसको स्लो टेम्परेचर पे कुक किया जाता है कि अच्छी तरीके से फिनिशिंग आ जाए और जो डोनट है वो अच्छी तरीके से पक जाए। और हाँ, ये मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ, जब आप डोनट से काटते हो तो उसका वेट भी एक बार चेक कर लेना। अगर आप जिस वेट से बनाना चाहो, 100 ग्राम से बनाना चाहो, 50 ग्राम से बनाना चाहो, तो उस चीज़ से बना सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। फिर आपने उसमें क्या करना है, फिर धीरे धीरे जैसे तेल गर्म हो जाता है तो आपको डाल देना, एक दो पहले डाल के देख लेना कि ज़्यादा टेम्परेचर तो नहीं है या फिर डोनट ज़्यादा जल तो नहीं रहे। तो इसलिए छोटे छोटे सैंपल भी बना लेना कि जो अगर आपको ख़राब होंगे तो सैंपल ख़राब होंगे। सो उसके बाद आप 3-4 डोनट एक साथ डीप फ्राई करने के लिए डाल देना, धीरे धीरे कुक करना और उसको फिर धीरे से पलट देना। फिर दोस्तों ऐसा होगा कि जो बीच में से वाइट कलर की जो शाइनिंग है वो आपके डोनट के उसमें आ जाती है। फिर जैसे ही आपके डोनट जो कुक हो जाते हैं उसको थोड़ी देर ठंडा करने के लिए रखना। फिर जैसे ही वो ठंडे हो जाते हैं फिर आप चाहे तो उसमें चॉकलेट यूज़ कर सकते हैं, चॉकलेट साइड से स्प्रिंकल वगैरह कर दिए, वाइट चॉकलेट यूज़ करना चाहें, सिनेमन कुछ यूज़ करना चाहें। और दोस्तों अगर मैं एक चीज़ और भी बता देता हूँ कि जब आप भी डो लगाते हो डोनट का, तो अगर आप उसमें कुछ भी फ्लेवर डालना चाहो तो वो भी डाल सकते हो। जैसे आप 10 ग्राम उसमें सिनेमन डाल दो, 10 ग्राम उसमें कोई भी अपना जो इलायची पाउडर होता है वो चीज़ डाल दो, थोड़ा फ्लेवर के तौर पे अच्छा लगेगा। लेकिन मैंने आपको सिंपल तौर पे बताया हुआ कि अगर आप एक डोनट की सिंपल तौर पे रेसिपी यूज़ करना चाहें तो वो किस तौर पे यूज़ कर सकते हैं। फ्लेवर दोस्तों आप पे डिपेंड है कि आप डालना चाहो तो वो भी ठीक है, नहीं भी डालोगे तो डोनट का टेस्ट वैसे का वैसे ही रहता है, मतलब बढ़िया होता है। सो फ्रेंड्स मैंने आपको बताया कि उसमें से चॉकलेट की आपको गार्निश करनी है, उसमें चाहे आप लोग सिनेमन डाल दो या फिर चॉकलेट डालना चाहो तो चॉकलेट यूज़ कर सकते हो, जैम डोनट बनाना चाहो तो वो भी बना सकते हो। सो फ्रेंड्स ये थी कुछ डोनट की रेसिपी जो आपने मुझसे eggless के बारे में पूछे हुए थे। काफ़ी तौर पे रेसिपी की डिमांड आ रही है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करता रहूँगा। और ऐसी रेसिपी नॉलेज के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। फिर मिलूंगा मैं आपको किसी नई बेकरी की नॉलेज और रेसिपी में। जय हिंद।